जन विश्वास यात्रा के तहत पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव 24 फरवरी को नालंदा में आएँगे। इस दौरान यात्रा का मकसद 17 साल बनाम 17 महीने के कार्यों को जनता के बीच में रखना है। इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए नालंदा जिला राजद कार्यालय में एक बैठक आयोजित की गई। बैठक में तैयारी को लेकर चर्चा किया गया। इस्लामपुर विधायक राकेश कुमार रोशन ने बताया कि नालंदा हमेशा संघर्ष की धरती रही है। तेजस्वी यादव परिवर्तन का मिसाल लेकर आगे बढ़ रहे हैं। इस परिवर्तन में नालंदा जिला भी शामिल है। वहीं विधायक राकेश कुमार रोशन ने कहा कि बिहार सरकार पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि 2020 से 2024 तक सरकार सभी मंत्रियों को कार्यों की समीक्षा होनी चाहिए। सिर्फ राजद ही नहीं बल्कि जदयू के सभी मंत्रियों और सभी विभागों की जाँच होनी चाहिए।
काम करके लोगों के बीच कल प्रचार करेंगे कि ये इस इस विभाग में कोई गलत काम हुआ और गलत काम को ये लोग कहेंगे कि ये ये गलत काम है। हम कहना चाहते हैं कि आप कौन सा गलत काम हुआ ये तो अभी आप नहीं बताए, लेकिन बिहार में जितने विभाग हैं सभी विभागों का सत्रह महीना कहीं समीक्षा करा लीजिए ना। हमारे मंत्री कहीं क्यों कराते हैं, आपके मंत्री ने क्या किया उसका भी समीक्षा होना चाहिए, तब ना दूध का दूध पानी का पानी चलेगा। इसलिए ये तो सरकार चाहती है कि जनता की आवाज़ को बंद किया जाए, लोकतंत्र की हत्या हो, संविधान का खात्मा हो, इसलिए तेजस्वी यादव को जेल के अंदर बंद करें, ये सरकार की मंशा है। लेकिन जनता इस मंशा को सफल होने नहीं। 24 तारीख को दो बजे हमारे माननीय नेता विरोधी दल श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी का कार्यक्रम नालंदा की धरती पर हमारे विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत एकंगरसराय में श्री सुखदेव एकेडमी में आयोजित किया गया है। और नालंदा हमेशा संघर्षों की धरती रही है और हम लोगों ने बिहार को हमेशा संदेश देने का काम किया है। इस बार भी हम अपने नेता का स्वागत इस रूप में करना चाहते हैं कि उनमें जो काम करने का जज्बा है, जो सोच है और जो बिहार के परिवर्तन का वो मिसाल जलाने चले हैं, उस परिवर्तन का अगुवाई नालंदा जिला भी बने। इसी उद्देश्य से नालंदा जिला में भारी भरकम उनका स्वागत होगा। और।